हेलो एब्रीबान साश्विकाल सार्यानू थोटा बहुत-बहुत स्वागे थे अज दी क्लास आज आपा करिंच आ रहे हैं पंजाब स्कूर एडुकेशन बोड दी दस्वी क्लास दी इंग्लिश लिट्रेचर सप्लिमेंटरी रीडर दी बुक ते ओदा तीचा चाप्टर वन थाउजन डॉलर्स आज इस चाप्टर दे विच आपा बैक एक्सरसाइस क्वेशन आंसर जेड़े हैं ओड इस किस करांगे तो चलो शुरू करते हैं सब तो पहला सवाल है गया है रॉबर्ट गिलियन नो एक हजार डॉलर किस ने दिते पैसा किस दा सी एहे उसनो क्यों दिता गया सी ते एना अंसर है गया जेड़े वकील सी टॉलमेन उना ने पैसा दिता सी रॉबर्ट गिलियन नो दिस मनी बिलॉँग तो गिलियन लंकल ते एपैसे गिलियन दे अंकल सी रोबर्ट वस आस्थ जूंट इन डे अमाउंट अ धेन अकाउंट अफॉल ही एद पैसे इन अंकल सी इस तरह हिसाब देन लई भी दस्या गया सी दूज्जा सवाल वाई वस बॉबी गिलियन नौट हैपी विद द मनी गिवन तो हिम ए रॉबर्ट गिलियन हो ही यह जड़ा बॉबी गिलियन है वी बॉबी गिलियन हो दिते गए पैसेया तेनाल हो खुश क्यों नहीं सी एदा ज दिस प्रॉपटी वस वर्थ हाफ मिलियन डॉलर्स ते ए जायदार दी कीमत हाफ मिलियन डॉलर्स सी पड बॉबी गॉट उल्ली वन थाउजन आउट अफ पर बॉबी नौ उस विच्चों सिरफ हजार डॉलर मिले सी नाचरली ही विस नौट है पैसे विच्चों तो उनू स किरफ तुपका मिलदा है ता बन्दा खुश थोड़ी हुनदा है ते इससे करके ओवी खुश नहीं सी तीजह सवाल वाट वॉट वॉट वॉस्ट वाट वाज कंडेशन लेट बाइड द लॉयर्स वकील ने की शर्ट रखी सी बॉबी गिलियन दे अगे answer the lawyer asked Bobby to spend the one thousand dollars and then give an account of how he had spent it. वकील ने Bobby नो ए पैसा खर्च कर ले के हासी थे ए भी दस न ले के हासी वो पैसे किते खर्च किते उन्हें ए दस ना सी only then the full contents of the will could be shown to him. ज़ा आके Bobby या Robert Gillian वकील नो दसेगा भी उन्हें एक हजार डॉलर किते खर्च किते उस तो बाद ही विल दा जड़ा बाकी दा जड़ा हिस्सा है गया उन्हें पाड़के उन्हों दस्या जाएगा चौत्था सवाल who else got the money and how much? Bobby Gillian तो इलावा होर किसनों पैसे मिले ते किनने? the others who got the money were the butler बाकी जिना नो पैसे मिले सी अंकल दी जाएदा तो ओसी एक butler रुस होईया the housekeeper जड़े कर दे बिच साफसफाई कर दे ने and miss Hayden एक ward सी आपा कह सागने एक orphan सी जी दे माबाप नहीं सी who was the ward of Robert's uncle? Robert दे अंकल दी ward सी जी में बच्चे डॉप नहीं कर लन दे ओ हो जया each of them got 10 dollars हर एक नू 10 dollars मिले सी ते नाल तुसी एभी लिख साकते हो भी एक रिंग भी दित्ती गई सी पंजमा सवाल why was old Bryson not serious in giving suggestions to Gillian? What were the suggestions given? बजूर्क Bryson जड़े सी ओहो बिल्कुल serious क्यों नहीं सी Gillian नू कोई सुझा अवदेन दे लई ते जो उनाने सुझा अवदेते हो की सी? अंसर, old Bryson did not like Gillian बजूर्क जड़े Bryson यूरा नू गिल्कुल नहीं पसंसी therefore he was not serious in giving his suggestions एसे करके ओनू सुझा अवदेन दे लई भी ओजादा serious नहीं सी गंभी इरहलात वेच नहीं लेकिया इसी गाल बात नू he suggested that Gillian could buy a house, provide milk for babies, spend in art galleries, spend for someone's education or buy a diamond pendant for Miss Lota ते उनाने सुझा आफ दिते भी तू हजार पया खर्च नहीं है जादा तो जादा एक मकान लेला है बच्चेयां लें दुद्ध प्रवाइड कर दे, art gallery जाके उत्थे टाइम वतीत कर ला है पैसे देखे या फिर किसे दी पड़ाई लिखाई विच कॉंट्रिब्यूट कर दे या जादा ही है ता Miss Lota नू एक दाइमंड दा पेंडेंट लेदे चेमा विच वान देट गिलियन एक्सेप्ट, वाट देट ही दू देन ये जड़े सुझाव सी एना विच्चो केडा सुझाव गिलियन ने मान लेया ते फेर उस तो बाद उने की किता गिलियन एक्सेप्ट दू सुझेश्ट दू दाइमंड पेंडेंट तू Miss Lota गिलियन ने एहे सुझाव एक्सेप्ट कर लेया थी स्विकार कर लेया सी भी Miss Lota लो एक दाइमंड दा हार पेंडेंट लेया रनेया एस तो बाद उने की किता ही फोन तूसी एवी लिख साकते हो ही कॉल फॉर एक्सेप्ट उने काब बुलाई अधिक कुछ सवाल पुछे गए नहीं को सवाल दे विच ओ ए कि मिस लोटा लोरिया कौन सी कि यो खुछ सी जद गिलियन उना नू मिलन आए ते जद उना ने कुछ ओफर किता मैं लेके देना ताओ खुछ होई सी जो भी तुसी जवाब दोगे हो दे सपोर्ट दे विच आ अभी नेतरी सी शी जड़ नॉ ज़्यादा पसांनी आया सी जद गिलियन को आया सी उन्हें एक यहां सी मेरा दोविंट शो ए जो काल करनी जल्दी कार रोगा ज़्यां आपी विद गिलियन ने उफ़र दिता सी पी मैं तिन सिफर पिछे लाके एक नंबर अगे लाके ते न अगला What did Gillian ask the driver of the cab? Gillian ने cab driver तो की के हा? Did he like his answer की उन्हों cab driver ना जवाब पसांद आया? How do you know थे थो उन्हों के में पता है? एदा answer A है का है? Gillian asked the cab driver What he would do if he had a thousand dollar? Gillian ने cab driver नो पुछा भी जे तेरे को थाजार डॉलर आजान तू की करेंगा ओदेनार? The driver said that he would open a saloon ते driver ने केहा भी मैता एक दुकान खोलांगे शराब दी At this Gillian said Oh no It shows that he did not like the cab driver's answer ते जदो ने Oh no केहता एदा मतलब एए है भी उन्हों एदा लगदा है भी उन्हों ओदा जवाब पसांद नहीं आया अगला Who did Gillian talk to next? Why? Cab driver तो बाद Gillian ने की दे नाल गाल की थी थे क्यों? Gillian next talked to a blind man उन्हें एक अगे जाके एक अन्ने आदमी ना गाल की थी Who was selling pencils? जो pencils वेच रहा सी He wanted to know from him What he would do if he had a thousand dollars ते वो ओदे तो जानना चाहूंगा सी भी जे अन्ने इन्सान को हजार डॉलर आ जानते वो की करेगा पैसे ना 10 Which is the correct answer? केड़ा अंसर ठीक है देली After talking to the blind man Gillian went to अन्ने इन्सान नाल गाल करन तो बाद Gillian कित्थे चला गया Miss Hayden को Lawyer को या Miss Lauria को ओ ब्लाइन नाल गाल करन तो बाद Lawyer's call चला गया सी अगे चाल देया Why did Gillian give his money to Miss Hayden? Gillian ने अपना पैसा Miss Hayden नो क्यों देता सी? जो वार्ड सी, जो ओर्फन सी, जो अंकल को रेंदी सी What did he ask her to give him and why? ते जादो पैसे दे रहे आ सी हो नूँ ते उन्हे उस तो की मंगया ते क्यों? to give him a piece of paper to write a note ते उस तो बाद ओने Miss Hayden तो मंगया भी paper दे दे and pen to write a note on the expenditure या तुसी लिख सकती हो to write about how he spent thousand dollars क्यूंकि उन्हे खर्चा देना सी न भी कित्थे खर्च कीता उने बारे उने pen ते कागस मंगया Hayden तो अगला बार्मा सवाल What did Robert Gillian write in his note? उन्हे अपने note की लिखिया He wrote that he had paid one thousand dollars to the best and the dearest women on earth उन्हे नोट दे बिच लिखिया भी हजार डॉलर उन्हे दुनिया दी सब तो वदिया ते सब तो प्यारी ओरत नू दे रिते He added that it would give him eternal happiness दे बाद बिच उन्हे भी लिखिया अगे लिखिया कि ये हे उसनो बहुत ज्यादा खुशी देएगा अगे Why did Robert Gillian go to the lawyers again? ये note लिखन तो बाद और lawyers को दुबारा क्यों गया? He went to the lawyers to give them the account of how he had spent the one thousand dollars भी हिसाब देन गया भी उन्हे एक हजार डॉलर की वे spend कीते कैन दा मतलत की वे खर्ज कीते आगला 14th question What did What had Robert Gillian's uncle written in the postscript of his will? Uncle ने अपनी जडी विल सी उन्हों साइन करन तो बाद की लिखिया सी वन थले Document खतम होन तो बाद की लिखिया सी He had written that if Robert had spent the money wisely उन्हाने ये लिखिया सी भी जेकार Robert सियानत देनार पैसे खर्च करेगा He would get another five thousand dollars ते उन्हों एक होर पांच हजार डॉलर मिल जानगे और else this amount would go to Miss Hayden ते जे उन्हों हजार डॉलर सही तरीके ना नहीं spend कीते ता ये वाले जिनने भी पैसे हैगे ने ते बाकी दी जायदा Miss Hayden देना हो जाएगी पंदरमा सवाल देखो है थे ना पोस्क्रिप्ट दी गाल की ती जाए ते ए गाल Robert Gillian ने कही सी Hayden नू पैसे देन दे हुए वैसे अंकल ने एक होर envelope दे विच ओ विल दा दुज्जा पाट लिखिया सी पंदरमा सवाल वाई दे गिलियन नोट get the rest of the money Was he sorry for his action गिलियन नू बाकी दा पैसा क्यों नहीं मिलिया ते उन्हे उस तो पहला पैसे गवान दे ली जो हरकत कीती सी ओ ओ दे बारे उदास सी गिलियन told the lawyers falsely that he had lost the thousand dollars on races ते उन्हें चूट बोलिया सी वकीला नू भी उन्हें ना दौर दे विच पैसे सटे ते लाए ते उन्हें हार गया तास ही लोस्ट his right to the other five thousand dollars जिस करके उन्हे पाँज़ा डॉलर जो नू मिलने सी जद उन्हें खर्चा दासना सी किते खर्चया ना उन्हें ओ भी गवाच दे but he was not at all sorry for it पर उसनों इसना कोई गम नी सी rather he was happy that the money would go to the lady he loved so much rather उन्हें बहुत खुश सी सगो बहुत खुश सी कि एहे एक वदी औरत नू जाएगा जिसनों बहुत प्यार कारदा सी ते सीगी अजदी क्लास में उमीद कारदीया था नू एक question and answer समझ आ गए होंगे जिए वीडियो बदिया लगी ता like, share, comment जरूर करे हो, अपने answers भी मेनू comment section दे मिछ दसे हो आपा फेर मिलांगे, till then take care, bye bye